भारत में 400 से भी ज्यादा नदिया बहती हैं और इन में से सबसे लंबी गंगा नदी को तो हम मा कहके पुकारते हैं पर आज मा खत्रे में हैं मा ने बरसों इस देश को लाड़ प्यार से पाला है और बदले में हम इने क्या दे रहे हैं? जहर! संगम के पानी में खतरनाग बेक्टेरिया की मातरा अब गंभीर श्रेणी तक पहुंची की स्वागत है आपका हमारे नए चैनल पे जहां हम आज चर्चा करेंगे प्रयागराद संगम में चल रहे हैं महा कुम की जिसका पानी नहाना तो दूर छूने लाइक भी नहीं बचा है तो चल ये शुरू करते हैं महा कुम जब शुरू हुआ तो आपकी तरह हमारी टीम भी संगम का दर्शन करना चाहती थी और किसी तरह हम जैनवरी में महां पहुँच भी गए जाकर गर्ब भी हुआ क्योंकि 144 साल बाद ये मेला लगने जा रहा था हमने संगम में डुपकी लगाई लोगों से बाते भी की और हर शद्धालों की तरह गंगा जल घर लेकर भी है पर अब ख़बर ये है कि ये पानी ना तो नहाने लाइक है ना पीने लाइक और ना ही छूने लाइक इस पानी में फीकल कॉलिफॉर्म बैक्टेरिया की मातरा खतरे की निशान से भी काफी उपर पहुँच चुकी है कि रिपोर्ट सेंटरल पल्यूशन बोर्ड ने नैश्टनल ग्रीन ट्रिब्यूनल को सौपी थी उन्होंने 73 लोकेशन्स पे सैंपल टेस्टिंग किया और लगबग सारे जगों पे बैक्टेरिया लिमिट के काफी उपर थी फीकल कॉलिफॉर्म बैक्टेरिया इंसानों और जानवरों के फीकल मैटर में पाया जाता है जो खतरनाक बीमारियों का शोथ हो सकता है इसका 100 मिली लीटर पानी में सेफ लिमिट होता है पच्चिस सो यूनिट्स और संगम में कितने थे? नॉर्मल लिमिट से 1400 गुना ज्यादा रिपोर्ट में ये भी कहा गया है कि ये पानी सीवेज या इंडस्टियल वेस्स से दूशित नहीं हुआ है बलकि इनसान और जानवरों के वेस्स से दूशित हुआ है अब आप अंदाजा लगा लीजे कुम में 40 से 50 करोड से ज्यादा शद्धा लोग पहुंचे 20 करोड से भी ज्यादा गंगा जलके डिमबे बिख चुके हैं और भीड अब भी कम होने का नाम नहीं ले रही महाकुम्ब के मेलक शेतर में अब तक पानी की 20 करोड कैंस और बॉटल्स बिख चुकी है तो क्या गंगा नदी की इस बार जो दूरदशा हुई है इसमें कुछ सुधार की उमीद है या फिर एक बार ये सिर्फ एक ट्रेंडिंग न्यूस बनके रह जाएगी गंगा नदी हमेशा से स्वच्छतावियान और चुनावों का टार्गेट रही है और पिछले 10 साल में ही इस पे 40,000 करोड से ज्यादा खर्च हो चुके है अब आप खुद देखिए 2014 में बीजेपी सरकार के सबसे बड़े चुनावी वादों में से एक थान नमामी कर गे इस प्लैन का हैमसा था सीवेज इंफरस्ट्रक्चर बनाना जिसका पहले 5 साल का बजट ही 20,000 करोड था और फिर 2021 में ये प्लैन फिर से 5 साल यानि 2026 तक एक्स्टेंट कर दिया गया जिसका बजट है 22,500 करोड रुपे पिछले साल जून तक की बात करें तो लगभग 49,000 करोड रुपे के बजट पे कुछ 466 प्रजेक्ट शुरू किये गए जिसमें से अब तक कुछ 292 प्रजेक्ट चालू हो चुके हैं और जहां तक सीवेज की बात करें तो गंगा की जितने भी नजदी की शहर हैं वो सब मिलके कुछ 3,000,000,000 लीटर सीवेज जेनरेट करते हैं जो हर दिन गंगा में बह जाती है इसलिए अब नमामी गंगे के तहट सीवेज ट्रीटमेंट प्लैन बनाना ही सबसे बड़ा टार्गेट है और इसलिए बजट का सबसे बड़ा हिस्सा भी इसी को दिया गया है जो है कुछ 32,000 करोड रुपे और 200 सिवरेज इंफ्रस्ट्रक्चर प्रजेक्ट्स इन में से अब तक 120 सिवरेज प्रजेक्ट्स ऑपरेशनल किये गए हैं और ये लगभग 4500 किलोमीटर लंबा नेटवर्क बन चुका है पर साथ सफाई तो एक चैलेंज है ही पर इससे बड़ा चैलेंज है कि गंगा अब सूख रही है हाँ सही सुना आपने रिपोर्ट्स के मताबिक 2075 तक गंगा का पानी पूरी तरह सूख जाएगा 2016 में आईटी खड़कपुर की टीम ने इस पे एक रिपोर्ट पेश की थी इसमें कहा गया था कि गंगा नदी ग्राउंड वाटर से पानी खीचने की जगा अपना पानी खो रही है जो लेवल 1970 में 22 मीटर था वो 2016 आते आते 18 मीटर हो चुका था इसके अलावा गंगा प्लेंस के आसपस जो वेट लेंड्स थे जैसे की लेक्स और पोखर वो भी सूख रहे हैं ये वेट लेंड्स यूशुली नदी के पानी को रिचार्ज करने में मदद करते हैं पर अब तो यहां भी पानी ना के बराबरी बचा है इसके अलावा किसान नदी का 85% पानी सिचाई में इस्तमाल करते हैं जो एक बड़ा कारण है नदी के सूखने का भारत एक क्रिशी प्रधान देश है और गंगा नदी किसानों के लिए किसी अमरित से कम नहीं है पर अब किसान भी मायूस हो रहे हैं अब ग्राउंड वाटर 80-100 फीट नीचे जा चुका है जिसका सीधा असर किसानों पे पड़ता है जो नदी पे पूरी तरह से डिपेंडन्ट रहते हैं नदीों के एर्ज गेट जो इंफ्रस्ट्रक्चर प्रजेक्ट्स बन रहे हैं वो भी गंगा के नैच्टरल फ्लो को डिस्टर्ब करके खत्रा बढ़ा रहे हैं अब जितनी तेजी से गंगा पे डैंस और बैरेजियों से गुजर कर कुल 25-100 किलोमीटर का सपर तै करती है जिसमें वो से शुरू के 80 किलोमीटर ही अपने नैच्टरल फ्लो पे तै कर पाती है बागी बच्चे फ्लो में रिजर्वायर, बैरेजल और कैनल्स आ जाते हैं जिनकी वज़े से 27,000 करोड लोगों तक पानी पहुँचता है इसका असर वहां आने वाली नैच्टरल डिजास्टरस पे भी देखा जाता है जितने ज़्यादा प्रोजेक्ट्स, उतना ज़्यादा खत्रा ना सब वहां रहने वालों पे बलकि मजदूरों पे भी जैसी कि 2021 की इस बार में 200 मजदूरों की जान चली गई थी और ऐसी खबरे 2013 की केदार नात्रासदी के बाद से और भी ज्यादा आने लगी है अब ये सवाल सिर्फ गंगा के सर्वाइवल तक सीवित नहीं है बलकि ये सवाल हमारे सर्वाइवल कर देखाए और जब मा कही जाने वाली गंगा नदी का ये हाल है तो बांकी नदीयों का क्या हाल होगा बाद सिर्फ गंगा पे ही खतम नहीं होती इस देश की लगबग 351 नदियां पल्यूटेड हैं और इन में से 13 नदियां तो सिर्फ महराष्टा से ही है तकि नभी हम बात करेंगी यमुना की जिसका जिकत पुरानों से होता आया है इसके किनारे मतरा वरिंदावन जैसी पावन जगे भी है और दुनिया का एक वंडर ताज महल भी इसी के किनारे है एक समय में अपनी चमचमाती नीले पानी के लिए जाने जाने वाली यमुना अब महज एक नाला बनके रह गई है खास करके जब ये देश की राज़ानी दिल्ली में इंट्री लेती है इस वीडियो में दिखाएगे इस चीज को बादल समझके डील बनाते लोगों को ये नहीं पता है कि ये यमुना के पल्यूशन की वज़े से उपजा हुआ टॉक्सिक फोम है इसको साफ करने के लिए पिछले 32 साल में 7,000 करोड रुपे खर्च हो चुके हैं और इन 32 सालों के बाद हमारे हाथ अब क्या लगा है लगभग 80,000,000,000 यूनिट फीकल बैक्टिरिया जो की जान लेवा है और हाँ जीरो ऑक्सिशन यानि इस पानी में कोई भी मरीन लाइफ अब जीवित नहीं है यमुना नदी दिल्ली में कुल 22 किलोमीटर का सफर करती है जो इसके पूरे सफर का महद 2 प्रतिशत है परिन 22 किलोमीटर में यमुना के साथ होता क्या है तो बात ये है कि इस नदी में 80% पॉल्यूशन सिर्फ दिल्ली से होता है चाहे वो इंडस्टियल वेस्ट हो, सीविश का अंट्रीटेट पानी हो क्या एनिमल और यूमन वेस्ट हो इस नदी में सब कुछ बिल्कुल ओपेनली बहाया जाता है सीविश की बात करें तो यमुना में हर दिन लगभल 80 करोड लीटर सीविश बहाया जाता है मतलब इस पानी में किसी तरह के जीव के होने की गुणजाईश तो आप छोड़ी दीजिए इस पानी से आप हाथ भी नहीं दो सकते यमना नदी दिल्ली की 70% water demands पूरी करती है पर इस नदी पे कुल 6 करोड लोग dependent है इन में बिहार बंगाल से आए हुए मचुआरे भी शामिल थे जो की 50-60 के दशक में यहाँ पे पलायन करके आ गए थे और अब तो ना इनके लिए स्चुद्ध पानी बचा नाम मचलिया और बार बार यही सवाल उठता है कि यमना हर बार देश की राजधानी में आके ही इतनी महली कैसे हो जाती है इसका एक बहुत बड़ा कारान है हरियाना दिल्ली बार बार पे सिचुएटेड वजीराबाद बार आज जहां इस पानी को पूरी दिल्ली में डिस्टिब्यूट किया जाता है पर इसके बाद आता है नजफगर नाला यानि की साहीबी नदी जो इस नदी में आके मिल जाती है दिल्ली के 17-18 नाले इस नजफगर नाले से जुड़ते हैं और लगभग 450 मिलियन गैलन गंदगी लेके यमना में मिल जाते हैं सीवेज ट्रीट्मेंट प्लैंट्स यानि स्टिपीज की बात करें तो दिल्ली में कुल 37 स्टिपीज हैं जिसमें से 22 तो पल्यूशन कमिटी की गाइडलाइन सी मीट नहीं कर पाते यानि जो सीवेज आ रहा है तो अधिकतर बिना ट्रीट किये गए यमना में मिल रहा है और लोगों के घरों तक पहुँच रहा है जिसमें फीकल कॉलिफॉर्म जैसे खतरनाथ बैक्टीरिया भी शामिल होंगे और अब हाल ये है किस नदी कोई E-rating मिल चुकी है जो की सबसे ज्यादा पल्यूटेड रिवर की कैटेगरी में आता है जिसका मतलब है कि इसका पानी सिफ इंडस्टियल पर्पस के लिए यूज हो सकता है इसके अंदर किसी भी तरह की अंडर्वाटर लाइफ पर मुम्किन नहीं है दिल्ली में चुनाव खतम होने के बाद से यमना की सफाई के मामले में कुछ हलचल तो देखने को मिली है पर ये कब तक रहेगी चुनाव के बाद कैमराज अपनी और मोडने के लिए ये हलचल है या फिर ये सच में यमना की सफाई की जा रही है ये तो वक्त मताएगा अब जब इतनी नदिया जूज रही है तो कुछ उपाई भी तो होंगे ना हाँ उपाई हैं पहला तो STPs सेट अप करने ज़रूरी है जो कि functional हो क्योंकि आप जितना भी कचरा साफ कर लो अगर दूसरी तरह से कचरा untreated पानी में ही डाला जा रहा हो तो फिर क्या फाइदा दूसरा जो industrial और residential कचरा है उसका dumping ground एक landfill ground होना चाहिए नदी के बजाए हाला कि इससे भी land pollution तो होगा ही पर कम से कम आपकी यमना तो साफ रहेगी और सरकार दवारा जो entrochments हैं dance और barrages बनाने के लिए वो भी काफी चिंता जनक हैं और यह आप वजीराबाद में देख सकते हैं खैल नदी के साफ करने के examples की बात करें तो चलिए आपको लेके चलते हैं साबरमती नदी इसका हाल भी कुछ यमना के जैसा ही था 17-80 साल पहले यहां 1880 में पहला bridge बना फिर साबरमती आश्रम बना और 1980 आते आते यहां पे commercial sectors खुल गए घर बनने लगे और production चरम पे था और आखिरकार 2003 में इसको साफ करने का project शुरू कर ही दिया गया इसके तहत उस नदी के दोनों तरफ ground level को उचा किया गया 2006 में यहां अम बेटकर bridge बनाया गया और 2010 तक लग भग 10,000 परिवारों को resettle कर दिया गया वो यह सारे परिवार थे जो इस project की वज़े से बेघर हुए थे अब साबरमती इतनी साफ है कि गुजरात सरकार चाह रही है कि साबरमती अपना revenue खुद generate करे और आत्मनिर भर बने इसलिए यहां water sports और amphitheater जैसी सोविधाये दे दी गए इसके अलावा साबरमती पे बनाया गया riverfront project successful था इसकी देखा देखी यमना के लिए भी same plan बनाने की बात चल रही इसके अलावा England की थेम्स नदी को दुनिया की सबसे साफ नदी बनने में सिर्स 60 साल लगे जब 1967 में इसे biological डेड करार कर दिया गया था इसको साफ करने के लिए स्टीपीज बनाये गए और industrial waste को control किया गया पर आखिरकार कहा जा रहा है कि यहां migratory birds भी वापस आ रही है यानि ये नदी अब वापस से जिन्दा हो रही models तो बहुत मिलेंगे जिन्हें हम follow कर सकते है पर जमीनी तोर पर ये हमारी ही जिम्मदारी बनती है पर अगर आपने lockdown में देखा होगा तो सारी नदिया एकदम साफ हो चुकी थी क्योंकि सारे factories ठप थे तो नदी इस सारा कच्रा खुदी बहा के ले गई और शुद्ध हो गई अर्थ खुद को हील करने के लिए बहुत काबिल है इंसानों की जरूरत तो है भी नहीं पर हम कहां मानने वाले हम भी तो यहीं है इसलिए ये balance लाना हमारे लिए मुश्किल हो रहा है वेतनाम इंडोनेशिया जैसे देश advanced river cleaning technology का इस्तेमाल कर रहे हैं भारत में भी ground level पे cleaning project शुरू करने की जरूरत है जिसमें local youth और NGO's शामिल हो सके एक और कदम जो discuss हो रहा है वो है गंगा यमुना को legal human rights देने का इसका मतलब यदि कोई भी व्यक्ती नदी का शोशन करते पाया गया तो उस पे case हो सकता है भारत की नदियां सिर्फ जल का श्रोत नहीं कि हमारी संस्कृती हमारी आस्था का हिस्सा है क्या हम सिर्फ छट पूजा या महाकुम के दोरानी नदियों की चिंता करेंगे या फिर सिर्फ election आने पे इनका नाम लेंगे और इनका पानी पी के दिखाने की शर्त लगाएंगे भारत ऐसे भी पानी की समस्या से जूचता तो आ ही रहा है और ये आगे कम तो होने वाला नहीं है खिर इस पे हम एक अलग वीडियो बनाएंगे उसके लिए हमारे साथ बने रही है खिर पॉइंट ये है कि अगर अभी हमने कुछ नहीं किया तो आने वाली जेनरेशन साफ न दियां सब किताबों में टीवी पे ही देख पाएगी ये थी हमारी पहली कहानी इस नए चैनल पे जहां चर्चा जारी है अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो ज्यादा से ज्यादा लोगों के साथ शेयर कीजिए और यमना और गंगा को साफ करने के लिए क्या कर सकते हैं ये राय कमेंट्स में बताईए